दो पहियों की सवारी, जिंदगी की रफ्तार। कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और जिंदगी की रफ्तार का मजा ले रहे होंगे। आज हम बात करेंगे उस सवारी की जो हमारी जिंदगी को आसान बना देती है, स्कूटी। स्कूटी जो न केवल हमें ट्रैफिक से बचाती है, बल्कि हमें एक नई आज़ादी का एहसास भी कराती है। इंडिया में स्कूटी सिर्फ एक गाड़ी नहीं है, बल्कि आज़ादी की निशानी है। ये हमें भीड़ भाड़ से दूर ले जाती है और हमें अपने गंतव्य तक जल्दी और सुरक्षित पहुंचाती है। लेकिन आजकल मार्केट में इतने सारे ऑप्शंस हैं कि चुनना मुश्किल हो जाता है। पेट्रोल या इलेक्ट्रिक, दोनों के अपने फ़ायदे और नुकसान हैं। पेट्रोल स्कूटी की बात करें तो ये लंबी दूरी के लिए बेहतर होती है और रिफिल करना आसान होता है। वहीं दूसरी ओर इलेक्ट्रिक स्कूटी पर्यावरण के लिए बेहतर होती है और चलाने में सस्ती पड़ती है, लेकिन इसकी बैटरी चार्जिंग का ध्यान रखना पड़ता है। तो कौन सी स्कूटी आपके लिए सही है, चलिए जानते हैं। सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि हमारी ज़रूरतें क्या हैं। अगर आप रोज़ाना लंबी दूरी तय करते हैं तो पेट्रोल स्कूटी आपके लिए सही हो सकती है, लेकिन अगर आप छोटे छोटे सफ़र करते हैं और पर्यावरण की चिंता करते हैं तो इलेक्ट्रिक स्कूटी एक बेहतरीन विकल्प है। इसके अलावा स्कूटी के फीचर्स भी महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे कि braking system, mileage, battery life और मेंटेनेंस कॉस्ट। इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए ही हमें अपनी स्कूटी का चुनाव करना चाहिए। और हाँ, टेस्ट राइड लेना ना भूलें। टेस्ट राइड से आपको यह समझने में मदद मिलेगी कि कौन सी स्कूटी आपके लिए सबसे आरामदायक और सुविधाजनक है। तो दोस्तों, अपनी ज़रूरतों और पसंद के हिसाब से सही स्कूटी चुनें और ज़िंदगी की रफ्तार का मज़ा लें। याद रखें, सही स्कूटी न केवल आपकी यात्रा को आसान बनाएगी, बल्कि आपको एक नई आज़ादी का एहसास भी कराएगी। दो पहियों की सवारी, ज़िंदगी की रफ्तार। चलिए इस सफ़र को और भी खास बनाते हैं। धन्यवाद। पेट्रोल स्कूटी पुरानी पसंद, जानी पहचानी। पेट्रोल स्कूटी तो हम सालों से यूज़ करते आ रहे हैं। इनकी आवाज़, इनका एहसास, सब कुछ हमें जाना पहचाना लगता है। मार्केट में इनके बहुत सारे मॉडल्स अवेलेबल हैं, हर बजट और पसंद के हिसाब से। पेट्रोल स्कूटी के साथ चलें, क्या फ़ायदे हैं? पेट्रोल स्कूटी का सबसे बड़ा फ़ायदा है मिलने में आसानी। कहीं भी पेट्रोल पंप मिल जाएगा और आपकी स्कूटी फिर से रेडी। दूसरा फ़ायदा है इनकी रेंज, एक बार टंकी फुल कराओ और बेफिक्र हो जाओ। तीसरा, पेट्रोल स्कूटी की कीमत इलेक्ट्रिक स्कूटी से कम होती है। पेट्रोल स्कूटी, कुछ बातें ध्यान में रखें। पेट्रोल स्कूटी के साथ कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। यह सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि आप हमेशा अपने स्कूटर में पर्याप्त पेट्रोल रखें। पेट्रोल खत्म होने पर आपको असुविधा हो सकती है और आपको कहीं भी फंसना पड़ सकता है। पहला, पेट्रोल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं, जिससे आपका खर्चा बढ़ सकता है।
पेट्रोल की कीमतें समय समय पर बदलती रहती हैं और यह आपके बजट पर भारी पड़ सकता है। इसलिए पेट्रोल की कीमतों पर नज़र रखना और अपने खर्चों को नियंत्रित करना महत्वपूर्ण है। दूसरा, पेट्रोल स्कूटी धुआं फैलाती है, जो हमारे पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं है। पेट्रोल स्कूटी से निकलने वाला धुआं वायु प्रदूषण का एक बड़ा कारण है। यह न केवल पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है, बल्कि हमारे स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव डालता है। इसलिए हमें पर्यावरण के प्रति जागरूक रहना चाहिए और जितना हो सके प्रदूषण को कम करने की कोशिश करनी चाहिए। तीसरा, इनको ठीक रखना भी इलेक्ट्रिक स्कूटी से ज़्यादा महंगा है। पेट्रोल स्कूटी की मरम्मत और रखरखाव में अधिक खर्च आता है। इसके इंजन और अन्य पुर्जों की देखभाल के लिए नियमित रूप से सर्विसिंग की आवश्यकता होती है, जो कि महंगी हो सकती है। इसके अलावा पेट्रोल स्कूटी के पुर्जे भी महंगे होते हैं, जिससे मरम्मत का खर्च और बढ़ जाता है। पेट्रोल स्कूटी का उपयोग करते समय सुरक्षा का भी ध्यान रखना चाहिए। ट्रैफिक में चलते समय हेलमेट पहनना और ट्रैफिक नियमों का पालन करना बहुत महत्वपूर्ण है। इससे न केवल आपकी सुरक्षा सुनिश्चित होती है, बल्कि अन्य लोगों की सुरक्षा भी बनी रहती है। पेट्रोल स्कूटी की सफाई और देखभाल भी महत्वपूर्ण है। नियमित रूप से स्कूटी की सफाई करने से उसकी उम्र बढ़ती है और वह बेहतर प्रदर्शन करती है। इसके अलावा समय समय पर स्कूटी के टायर, ब्रेक और अन्य महत्वपूर्ण हिस्सों की जांच करना भी आवश्यक है। अंत में पेट्रोल स्कूटी और इलेक्ट्रिक स्कूटी के बीच तुलना करना भी महत्वपूर्ण है। इलेक्ट्रिक स्कूटी पर्यावरण के लिए बेहतर होती है और उनकी रखरखाव लागत भी कम होती है। हालांकि पेट्रोल स्कूटी की अपनी विशेषताएं और फायदे भी हैं, इसलिए अपनी आवश्यकताओं और बजट के अनुसार सही विकल्प चुनना महत्वपूर्ण है। पेट्रोल स्कूटी का उपयोग करते समय इन सभी बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। इससे न केवल आपकी स्कूटी की उम्र बढ़ेगी, बल्कि आप सुरक्षित और पर्यावरण के प्रति जागरूक भी रहेंगे। तो अगली बार जब आप अपनी पेट्रोल स्कूटी पर सवार हों तो इन बातों को ध्यान में रखें और सुरक्षित यात्रा करें। इलेक्ट्रिक स्कूटी, नया जमाना, नया साथी। इलेक्ट्रिक स्कूटी टेक्नोलॉजी का कमाल है। ये स्कूटी ना सिर्फ स्टाइलिश दिखती है, बल्कि पर्यावरण के लिए भी अच्छी है। ये धुआं नहीं फैलाती और पेट्रोल के बढ़ते दामों से भी आपको छुटकारा दिलाती है। इलेक्ट्रिक स्कूटी फायदे जो दिल जीत लें। इलेक्ट्रिक स्कूटी के कई फायदे हैं। पहला, ये बिल्कुल भी धुआं नहीं फैलाती, जो हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा, ये पेट्रोल से नहीं चलती, यानी आपको पेट्रोल के लिए पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। तीसरा, इनको ठीक रखना भी बहुत सस्ता है। इलेक्ट्रिक स्कूटी कुछ बातों का ध्यान रखें। इलेक्ट्रिक स्कूटी के साथ कुछ मुश्किलें भी हैं। पहला, इनकी कीमत पेट्रोल स्कूटी से ज़्यादा होती है। दूसरा, ये पेट्रोल स्कूटी जितनी दूर तक नहीं जाती, यानी आपको इन्हें बार बार चार्ज करना पड़ सकता है। तीसरा, चार्जिंग स्टेशन अभी उतनी आसानी से नहीं मिलते।
तो फैसला क्या हुआ? कौन सी स्कूटी है आपके लिए? दोस्तों, पेट्रोल और इलेक्ट्रिक दोनों ही स्कूटी के अपने अपने फ़ायदे और नुकसान हैं। अगर आप कम पैसे खर्च करना चाहते हैं और आपको लंबा सफ़र करना है तो पेट्रोल स्कूटी आपके लिए बेहतर हो सकती है। लेकिन अगर आप पर्यावरण के बारे में सोचते हैं और आपका रोज़ का सफ़र छोटा है तो इलेक्ट्रिक स्कूटी आपके लिए एक बढ़िया विकल्प है। पेट्रोल स्कूटी की बात करें तो ये आमतौर पर खरीदने में सस्ती होती है, लेकिन इसके साथ ही पेट्रोल की कीमतें भी ध्यान में रखनी पड़ती हैं। पेट्रोल की कीमतें समय समय पर बदलती रहती हैं, जिससे आपके मासिक खर्चों में भी उतार चढ़ाव आ सकता है। पेट्रोल स्कूटी की एक और खासियत यह है कि यह लंबी दूरी के सफ़र के लिए उपयुक्त होती है। अगर आप अक्सर लंबी यात्राएं करते हैं तो पेट्रोल स्कूटी आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकती है। दूसरी ओर इलेक्ट्रिक स्कूटी की बात करें तो यह पर्यावरण के लिए बेहतर होती है। यह न केवल कम प्रदूषण करती है, बल्कि इसे चलाने का खर्च भी कम होता है। इलेक्ट्रिक स्कूटी को चार्ज करने में बिजली का उपयोग होता है, जो पेट्रोल की तुलना में सस्ता होता है। इलेक्ट्रिक स्कूटी की एक और खासियत यह है कि यह शहर के अंदर छोटे छोटे सफ़र के लिए बहुत ही उपयुक्त होती है। अगर आपका रोज़ का सफ़र छोटा है और आप पर्यावरण के प्रति जागरूक हैं तो इलेक्ट्रिक स्कूटी आपके लिए एक बढ़िया विकल्प हो सकती है। अब बात करते हैं मेंटेनेंस की। पेट्रोल स्कूटी की मेंटेनेंस में तेल बदलना, इंजन की देखभाल और अन्य यांत्रिक काम शामिल होते हैं, जो समय समय पर करने पड़ते हैं। वहीं इलेक्ट्रिक स्कूटी की मेंटेनेंस अपेक्षाकृत कम होती है, क्योंकि इसमें इंजन नहीं होता और कम यांत्रिक हिस्से होते हैं। वारंटी की बात करें तो दोनों ही प्रकार की स्कूटी पर अलग अलग वारंटी मिलती है। पेट्रोल स्कूटी पर आमतौर पर इंजन और अन्य यांत्रिक हिस्सों पर वारंटी मिलती है, जबकि इलेक्ट्रिक स्कूटी पर बैटरी और मोटर पर वारंटी मिलती है। तो दोस्तों, अब यह आप पर निर्भर करता है कि आप अपनी ज़रूरतों और प्राथमिकताओं के अनुसार कौन सी स्कूटी चुनते हैं। चाहे वह पेट्रोल हो या इलेक्ट्रिक, दोनों ही अपने अपने तरीके से बेहतरीन हैं। उम्मीद है कि इस जानकारी से आपको सही स्कूटी चुनने में मदद मिलेगी। सुरक्षित रहें और अपने सफ़र का आनंद लें। आगे बढ़ें, अपनी पसंद की सवारी चुनें। चाहे आप पेट्रोल स्कूटी चुनें या इलेक्ट्रिक, सबसे ज़रूरी है सुरक्षित रहना। हमेशा हेलमेट पहनें और ट्रैफिक नियमों का पालन करें। मुझे उम्मीद है कि यह जानकारी आपके काम आएगी। अपनी पसंद की स्कूटी चुनें और अपनी ज़िंदगी की सवारी का आनंद लें।